हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। मैं हूं आशु और आज हम डिस्कस करेंगे 27 अक्टूबर 2021 के बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs. लेकिन वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है ताकि सारे के सारे इंपॉर्टेंट current अफेयर जो है वो आपके दिमाग में चले जाएं। लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे करियर्स क्लाउड को, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद जो है वो अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन करें और क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। लेकिन दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन हम वो करंट अफेयर कवर कर देंगे जो आपको हर एग्जाम में मिलेगा। यही खासियत है AffairsCloud की। लेकिन ये करंट अफेयर किस तरह से कवर होगा, डेली सेक्शन मिलेगा। डेली में तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और एक क्विज होगा। जो क्विज होगा वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो और जान सकते हो कि कितना करंट अफेयर जो है वो हमें याद रहता है। फिर आप उसको हफ्ते वाइज रिवाइज करोगे तो तीन सेक्शंस मिलेंगे, उसमें भी आपको डिटेल PDF मिल जाएगी, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की PDF मिल जाएगी। लेकिन एक क्विज भी होगा इसमें जो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर हर हफ्ते जो है वो उसको अटेम्प्ट कर सकते हो। मंथली करंट अफेयर होगा, मंथली में चार तरह की पीडीएफ्स होंगी, डिटेल करंट अफेयर की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड करंट अफेयर वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और पॉकेट PDF जिसमें दो लाइन में, तीन लाइन में या चार लाइन में आपको करंट अफेयर मिल जाएगा, ताकि जल्दी जल्दी में अपने एग्जाम से पहले आप इसको रिवाइज कर सकते हो। लेकिन आपकी प्रिपरेशन को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग अलग तरह के टॉपिक वाइज PDF भी दे रहे हैं, जिसमें आपको जो है वो 20 अलग अलग तरह के टॉपिक मिलेंगे, जिसमें भी एक टॉपिक को आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। और अगर आप बैंकिंग के स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे, जिसमें detail, question and answer format और एक क्विज होगा। लेकिन तीनों चीज़ें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से ही रिलेटेड होंगी और जो क्विज होगा वो मंथली बेसिस पे आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। और इसी तरह से जितना भी करंट अफेयर जा चुका है 2021 का, वो एक ही PDF से रिवाइज करने के लिए आप एग्जाम PDF का यूज़ कर सकते हैं। और डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे भी मिलेगा, लेकिन इसमें एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो यहाँ से बन सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम हर स्टेट का करंट अफेयर भी कवर कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगी। लेकिन आपने सबसे पहले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से, लॉगिन करें अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखनी है कि अगर आप अभी बाय करते हैं तो आपको फ़ायदा ये होगा दो साल का कि आपको अगले साल का करंट अफेयर मिल जाएगा। अगर आप वहीं 2022 में जाके बाय करोगे तो उसका प्राइस जो है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो अभी फ़ायदा है आपको कि इस साल का भी आपको मिल जाएगा, अगले साल का मिल जाएगा और एग्जाम को क्रैक कर सकते हो आप आराम से। लेकिन दोनों ही सब्सक्रिप्शन में हम टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे A S H one zero का। और इस ईमेल आईडी और नंबर पर संपर्क कर सकते हैं ताकि आपका कोई भी डाउट है हम उसको सॉल्व कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं 27 अक्टूबर 2021 का करंट अफेयर। लेकिन सबसे पहले आपने वीडियो को लाइक कर देना है, मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करना है इसको, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अभी के अभी सब्सक्राइब करोगे फिर आगे बढ़ोगे। और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन क्या कहता है, इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में पहली बार जो है वो ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हुई है, जिसका नाम हमारे पास क्या है, कोंकण शक्ति 2021। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एक तो ये पता होना चाहिए कि कोंकण शक्ति एक एक्सरसाइज हुई है दो कंट्रीज में, एक तो इंडिया है और दूसरी कंट्री कौन सी है, और ये दोनों कंट्रीज में जो है वो एक्सपीरियंस तो आपस में बढ़ाएगी बढ़ाएगी। और ये कहाँ पे हुई है? अरेबियन सी वाली साइड पे हुई है। कहाँ पे हुई है? अरेबियन सी में। और ये हमारे पास कंट्री है यूनाइटेड किंगडम, तो आंसर हमारे पास क्या होगा? बी होगा। तो मतलब आप कह सकते हो कि दोनों कंट्रीज में नज़दीकियां बढ़ेगी, म्यूचुअल बेनिफिट होगा, क्योंकि दोनों कंट्रीज अपने अपने एक्सपीरियंस को क्या करेंगे इसके अंदर शेयर करेंगी, और दोनों कंट्रीज में रिलेशन तो इंप्रूव होंगे ही होंगे, और टेक्नोलॉजी भी जो है वो आपस में क्या होगी, शेयर होगी। तो आपने याद रखना है इंडिया और यूके के बीच में एक मेडन बाइलेटरल ट्राई एक्सरसाइज हुई है, जिसको हम किस नाम से जानेंगे? कोंकण शक्ति के नाम से जानेंगे। कहाँ पे हुई है? अरेबियन सी में ये एक्सरसाइज हुई है। लेकिन आपने दोस्तों याद रखना है एक एक्सरसाइज सिर्फ कोंकण के नाम से भी होती है, एक्सरसाइज कोंकण, ओनली कोंकण। कोंकण ना बेसिकली जो कर्नाटका वाला कोस्टल एरिया है, जो पानी के साथ एरिया लग रहा है, तो उसको कहा जाता है कोंकण कोस्ट। तो कोंकण एक्सरसाइज जो है वो बेसिकली 2004 में स्टार्ट की गई थी। ये तो कोंकण शक्ति है, एक ओनली कोंकण एक्सरसाइज है। 2004 में स्टार्ट की गई थी इंडियन नेवी और ब्रिटेन की नेवी के बीच में। तो कोंकण से ये भी याद रख सकते हो आप, ये भी इंडिया और ब्रिटेन के बीच में ही है। नेक्स्ट एक एक्सरसाइज है इंद्रधनुष, ये भी याद रखोगे, इंद्रधनुष एक्सरसाइज। ये भी एक्सरसाइज जो है वो एयरफोर्स एक्सरसाइज है, लेकिन एयरफोर्स वो कैसे याद रखोगे? इंद्रधनुष, इंद्रधनुष मतलब हम बात कर रहे हैं इंद्र देवता की, मतलब जो बारिश करते हैं, बारिश कहाँ से होती है? आसमान से, तो इसका मतलब आप याद रखोगे एयरफोर्स एक्सरसाइज है। लेकिन ये भी किसके बीच में है? इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच में है। एक एक्सरसाइज और याद रखोगे अजय वरियर, ये भी अभी हुई है, तो ये भी याद रखना है। ये भी किसके बीच में होती है? ये मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये भी इंडिया और यूके के बीच में होती है। तो कोंकण एक्सरसाइज, इंद्रधनुष एक्सरसाइज और अजय वरियर एक्सरसाइज तीनों की तीनों इंडिया और यूके के बीच में है। लेकिन एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, एक आप कह सकते हो नेवी की एक्सरसाइज है, और एक हमारे पास क्या है, लाइक आप कह सकते हो एयरफोर्स की एक्सरसाइज है। और इसी के साथ आप एक मालाबार एक्सरसाइज भी याद रख सकते हो। मालाबार एक्सरसाइज, मालाबार जो है वो चार कंट्रीज के बीच में होती है, इंडिया, जापान और यूएसए और ऑस्ट्रेलिया। तो चार कंट्रीज में मालाबार एक्सरसाइज। नेक्स्ट आते हैं कौन सी मूवी जो है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है, हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में मिलेगा। What is the name of the movie which has been selected as India's official entry for ninety fourth Academy Awards? मतलब ऑस्कर 2022 के लिए इंडिया की ऑफिशियल एंट्री जो है वो कौन सी मूवी से जो है वो हुई है। तो आपने याद रखना है, वैसे तो 14 तरह की अलग अलग मूवीज थी जिसको कम्पीट करके कौन सी मूवी जीती है ये आपने मुझे बताना है। तो ये जो आप यहाँ पे ऑप्शंस देख रहे हो ये सारी की सारी मूवीज, ये 14 मूवीज का हिस्सा थी, लेकिन इनमें से जो सबसे अच्छी मूवी जो है वो जीती है, जो नॉमिनेट होगी अब ऑस्कर्स में इंडिया के ऑफिशियल एंट्री के अंदर, और वो मूवी का नाम है कूल संगल। तो याद रखोगे आंसर क्या होगा, सी होगा। कौन सी लैंग्वेज में? तमिल मूवी है दोस्तों। देखो दो तीन चीज़ें यहाँ पे याद रखने वाली हैं जो एग्जामिनर आपको पूछ सकता है। और इसका इंग्लिश टाइटल जो है वो क्या है? इसका इंग्लिश टाइटल है पेबल्स।
क्या है? पेबल्स, मतलब छोटे छोटे पत्थर हम जिसको कह देते हैं उसको हम क्या कहते हैं? पेबल्स। और ये किस बंदे ने डायरेक्ट की है? डायरेक्ट की है मतलब डायरेक्टर कौन है इसके? तो याद रखना है विनोद राज हैं। क्या है? विनोद राज पीएस, ये पूरा नाम है, लेकिन आप विनोद राज से भी याद रख सकते हैं। और इसको प्रोड्यूस किसने किया है? इसको प्रोड्यूस किया है रॉडी पिक्चर्स ने, रॉडी पिक्चर्स ऑफ विघ्नेश शिवान। अगर आपने नाम याद रखना है याद रख सकते हो, कंपनी का नाम याद रखना है कंपनी का नाम याद रख सकते हो, लेकिन विघ्नेश शिवान एंड नयनतारा जो कि एक बहुत फेमस प्रोड्यूसर्स हैं साउथ इंडिया के अंदर, तो याद रखोगे। तो विघ्नेश शिवान और नयनतारा की कंपनी है रॉडी पिक्चर्स, उन्होंने इसको प्रोड्यूस किया है। लेकिन इसको डायरेक्टर जो है वो पूछा जा सकता है विनोद राज पीएस है। I think ये उनकी पहली मूवी थी, I am not sure but I think उनकी पहली मूवी थी। और अब इसको सेलेक्ट कर ही लिया गया है, तो इसका बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म कैटेगरी के अंदर ये जो है वो क्या होगी, वहाँ पे कम्पीट करेगी। बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म फीचर की कैटेगरी के अंदर जो है वो कम्पीट करेगी। अभी जीती नहीं है ऑस्कर, सिर्फ एक जो है वो कैटेगरी के अंदर इसको नॉमिनेट किया जाएगा। और ये मूवी जो है वो रिसेंटली बहुत से अवार्ड जीत चुकी है। ये लाइक आप कह सकते हो रिसेंटली इन्होंने टाइगर अवार्ड जीता है, tiger award for best film in the आप कह सकते हो जो हमारा fiftieth international film festival Rotterdam था, उसके अंदर इन्होंने जीता है टाइगर अवार्ड। और even Indian film festival of Los Angeles में भी जो है इसकी स्क्रीनिंग जो है वो की गई है। तो जो हमारे पास ऑस्कर 2022 है, ये अभी मार्च में होगा जाके, ये लॉस एंजल्स में होगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। लेकिन आपने याद रखना है इंडिया की ऑफिशियल एंट्री कूज़हंगल है, जो कि तमिल मूवी है, और उसका इंग्लिश नाम क्या है? पेबल्स, छोटे छोटे पत्थर, मतलब एक बंजर ज़मीन जो है उसके ऊपर जो है वो दिखाई गई है ये, इसलिए ये बंजर ज़मीन के हिसाब से इसका नाम रखा गया है। और डायरेक्ट किसने किया? विनोद राज पीएस ने। और प्रोड्यूसर कौन है? रॉडी पिक्चर्स, जो कि विनेश शिवान और नयनतारा का है। तो ये जो है वो प्रोड्यूसर हो गए। तो ये चीज़ें जो है वो अपने याद रखनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये उसके दो कवर पेज आप देख सकते हो बुक इसके जो मूवी है हमारे पास पेबल्स या कूज़हंगल, और ये ऑफिशियल एंट्री है इंडिया के ऑस्कर के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा एग्जाम में। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शंस के ऊपर, लेकिन वीडियो को लाइक अभी के अभी लाइक करोगे, अभी के अभी जो है वो शेयर करोगे कम से कम अपने एक बहुत ही अच्छे दोस्त को जो जिसका आप भी चाहते हो कि यार एग्जाम क्लियर हो जाए, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर देंगे, टेलीग्राम ग्रुप को साथ ही साथ ज्वाइन कर लो ताकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नेक्स्ट है, how many states will be covered under prime minister Ayushman Bharat health infrastructure mission. कितनी जो है वो स्टेट्स को शामिल किया गया है Ayushman Bharat health infrastructure mission. ये रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसको लॉन्च किया है। कहाँ से लॉन्च किया है? वाराणसी में वो गए हुए हैं, तो वाराणसी से उन्होंने लॉन्च किया इसको। और वाराणसी या यूपी में आप आजकल ज़्यादा चीज़ें होते हुए देख रहे हो तो इसका मतलब आपको समझ जाना चाहिए कि यूपी में क्या है, इलेक्शंस हैं। तो जिन स्टेट्स का आप आजकल नाम ज़्यादा सुनोगे तो इसका मतलब वहाँ पे आप थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हो कि अगले साल या उससे अगले साल जो है वो क्या होने वाले इलेक्शन है, तो इसका मतलब उन्होंने थोड़ी सी तैयारी जो है वो करनी स्टार्ट कर दी। जिनके अगले साल है उनके ज़्यादा नाम सुन जाओगे, जिससे उससे अगले साल है थोड़े से कम सुनोगे आप।
तो कितनी स्टेट्स को कवर करेंगे? दस स्टेट्स को यहाँ पे क्या किया जाएगा, कवर किया जाएगा। और ये मिशन जो है वो हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को और अच्छा करने के लिए है। लाइक आपको पता है एक चली रही है आयुष्मान भारत स्कीम, आयुष्मान भारत योजना, या आप कह सकते हो इसको जन आरोग्य योजना भी कहा जाता है, आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना, जिसमें जो है वो आपको पाँच लाख रुपए पर साल जो है वो पर फैमिली जो है वो दिए जाते हैं, ताकि आप जो है वो अफोर्डेबल ट्रीटमेंट करवा सको और कोई भी बंदा बीमारी के कारण जो है वो ना मरे। तो अभी जो है वो इसके अंदर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन, मतलब हमने इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है, मतलब हेल्थ की सुविधाएं जहां पे प्रोवाइड करनी है वो चीज़ बनानी है। तो हाई फोकस स्टेट्स जो है वो इसमें कितनी रखी गई हैं, दस स्टेट्स को रखा गया है। इसमें क्या होगा, इन्होंने टारगेट रखा है कि हमने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने हैं। क्या बनाने हैं? हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने हैं आ, हर गांव में, हर शहर में, ताकि आ, आप कह सकते हो बीमारियों का जल्दी पता लग सके और बीमारियों को जल्दी ठीक किया जा सके। इसमें like medical consultation, free test होंगे, फ्री मेडिसिन जो है प्रोवाइड की जाएंगी, जो मेडिकल कंसल्टेशन होगी वो भी फ्री होंगी, तो जिसमें लोगों को जो है वो कोई भी दिक्कत जो है वो आप कह सकते हो कि हेल्थ से रिगार्डिंग जो है वो नहीं आएगी। तो आपने याद रखना है, अगर एग्जामिनर पूछ ले हाई फोकस स्टेट जो है वो इसमें कितनी है, दस स्टेट्स को रखा गया है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने और भी प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किए हैं यहाँ पे, लेकिन फिर भी आपने याद रखना है prime minister Ayushman Bharat health infrastructure mission, ये आ, वैसे तो pan India health infrastructure scheme है, लेकिन आपने याद रखना है अगर आपको पूछे हाई फोकस स्टेट्स कितनी है तो दस आंसर आपने लगाना है, दस आंसर जो है वो लगाना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। यहाँ पे भी आप देख सकते हो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना है गाँव में और शहरों में, लेकिन ये चार से पाँच साल के अंदर जो है वो इंप्रूव किया जाएगा। और कितने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने हैं, सत्रह हज़ार सात सौ अठासी। और कितनी स्टेट्स में, दस हाई फोकस स्टेट्स जो हमें इसमें रखेंगे। वैसे तो ये पूरे इंडिया में इंप्लीमेंट किया जाएगा, लेकिन दस हाई फोकस स्टेट्स में जो है वो खास ध्यान दिया जाएगा। और सत्रह हज़ार सात सौ अठासी मतलब ऑलमोस्ट अठारह हज़ार जो है वो rural health and wellness centre बनाने हैं, ताकि हेल्थ सिस्टम जो है वो अच्छा हो सके। नेक्स्ट आते हैं इंडिगो, जो कि एक एयरलाइन है बहुत ही फेमस, एंड कौन से बैंक ने एक पार्टनरशिप की है ताकि वो एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च कर सके जिसका नाम होगा का चिंग। तो यार नाम से पता लग रहा है यहाँ पे कि अगर ये किसी एयरलाइन के साथ मिलके को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया जा रहा है, मतलब अगर उस क्रेडिट कार्ड से आप टिकट्स को बुक करते हो, ट्रैवलिंग के टाइम पीरियड पे यूज़ करोगे, तो आपको कुछ कैशबैक, आपको कुछ ऑफर्स जो है वो दिए जाएंगे, ट्रैवल बेनिफिट्स मिल सकते हैं, आपको कुछ रिवॉर्ड्स दिए जाएंगे। और ये कौन से बैंक के साथ मिलके इशू किया है, कोटक महिंद्रा बैंक के साथ मिलके जो है वो इशू किया है। तो याद रखना है कोटक महिंद्रा बैंक और इंडिगो ने एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया। आपको नाम भी पूछा जा सकता है, का चिंग नाम से जो है वो क्या किया है, इसको लॉन्च किया है। ऑलरेडी जो है कोटक महिंद्रा बैंक एक रिवॉर्ड प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट कर चुका है, सिक्स ई रिवॉर्ड प्रोग्राम, जिसमें अलग अलग तरह के जो है बेनिफिट्स दिए जाएंगे ट्रैवलिंग के टाइम पीरियड पे या शॉपिंग के टाइम पीरियड पे, छह अलग अलग तरह के हैं। और एक सिक्स ई रिवॉर्ड्स के तहत ही जो है वो यहाँ पे भी जो है वो आपको इस क्रेडिट कार्ड के अंदर भी बेनिफिट्स मिलेंगे। एक्सक्लूसिव ऑफर्स दिए जाएंगे, ट्रैवल बेनिफिट्स होंगे डोमेस्टिक या इंटरनेशनल ट्रैवल के टाइम पीरियड पे। लेकिन कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में याद रखें, 2003 में इसकी स्थापना की गई एज ए बैंकिंग। हेडक्वार्टर जो है वो इसका कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके एमडी और सीईओ कौन है? उदय कोटक जी। और टैगलाइन क्या है? Let's make money simple, let's make money simple. लेकिन आज की अगर इस भाग दौड़ में देखोगे तो पैसा ही जो है वो सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, सबसे ज़्यादा आप कह सकते हो कि गुंजलदार जो चीज़ है वो पैसा ही है। हमने बना लिया उसको, लेकिन ये कहते हैं कि लेट्स मेक मनी सिंपल, हम पैसे को सिंपल बना देंगे, मिलके बना देंगे, लेकिन आ, मुश्किल है। IndiGo Kotak Mahindra bank tie up for the co branded credit card. आप यहाँ पे देख सकते हो सिक्स ई रिवॉर्ड्स एक्सेल, क्योंकि इन्होंने दो तरह के क्रेडिट कार्ड बेसिकली लॉन्च किए हैं। एक तो सिक्स ई रिवॉर्ड्स एक्सेल के नाम से, एक सिक्स ई रिवॉर्ड्स के नाम से। उसमें एक्सेल नहीं लिखा हुआ, एक्सेल मतलब ज़्यादा रिवॉर्ड्स मिलेंगे उसमें। और नाम है काचिंग, कोटक महिंद्रा बैंक और इंडिगो का है। और ये जो आप यहाँ पे साइन देख रहे हो, लोगो देख रहे हो, इंडिगो का है। इंडिगो के बारे में भी थोड़ा सा अगर जानना चाहते हो जान सकते हो। आ, मतलब 2021 के डाटा के अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे, अगस्त सितंबर के डाटा के अकॉर्डिंग, तो इंडिगो जो है वो इंडिया का लार्जेस्ट पैसेंजर एयरलाइन है, क्योंकि इनका मार्केट में शेयर 57% है। मतलब 57% लोग अगर फ्लाइट से जाते हैं तो इंडिगो की फ्लाइट्स वो यूज़ करते हैं। और इनके डायरेक्टर और सीईओ कौन है, जो पूरे मतलब आप कह सकते हो पार्ट टाइम नहीं बात कर रहा, होल टाइम डायरेक्टर और सीईओ कौन है? रोंजे दत्ता, रोनजॉय दत्ता, ये इसके जो है वो होल टाइम डायरेक्टर और सीईओ हैं। नेक्स्ट आते हैं आ, अगला क्वेश्चन है small and medium businesses neo bank. Small and medium businesses का एक नियो बैंक है जिसका नाम है Flow Biz. Flow Biz announced whom as the brand ambassador for its flagship product my bill book. तो देखो माई बिल बुक के लिए जो है वो इन्होंने किसको, माई बिल बुक अपने एक प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए इन्होंने किसको ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और one of the finest actor, one of the finest actor, अगर किसी ने शो देखा है लाइक अमेजॉन प्राइम का जिसका नाम है फैमिली मैन, शायद देखा होगा, तो उसके जो लीड एक्टर हैं वही इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। और आंसर क्या होगा? मनोज वाजपेयी जी होगा। आंसर क्या होगा इसका? डी होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो स्मॉल एंड फाइनेंस या स्मॉल एंड मीडियम बिजनेसेस हैं उनका एक न्यू बैंक है जिसका नाम है फ्लो बिज। उन्होंने मनोज वाजपेयी जी को अपना एक ब्रांड एम्बेसडर बनाया, कौन से प्रोडक्ट के लिए? माई बिल बुक प्रोडक्ट के लिए। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये माई बिल बुक बेसिकली है क्या। माई बिल बुक जो बिल बुक है वो एक सॉफ्टवेयर है जो जीएसटी रजिस्टर्ड बिजनेसेस हैं उनको हर तरह की हेल्प जो है वो प्रोवाइड करता है। लाइक इनवॉइसिंग की हेल्प प्रोवाइड करता है, उनको जितनी भी बिजनेस एक्टिविटीज़ है सब में हेल्प प्रोवाइड करता है। मतलब एक तरह का सिक्योर प्लेटफॉर्म है स्मॉल एंड मीडियम बिजनेसेस के लिए, ताकि वो अपनी ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड रख सकते हैं सारा का सारा, वो अपने बिजनेस की परफॉर्मेंस को ट्रैक कर सकते हैं इस सॉफ्टवेयर के थ्रू माई बिल बुक नाम से पता लग रहा है, और अपने जो भी बिजनेसेस हैं उनको स्मूथली चला सकते हैं। और इस माई बिल बुक का वो यूज़ अपने मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू और कंप्यूटर के थ्रू कर सकते हैं, मतलब लैपटॉप के थ्रू या डेस्कटॉप के थ्रू इसको कर सकते हैं कहीं पे भी किसी भी टाइम पीरियड पे। तो आपने ये याद रखना है, माई बिल बुक के जो ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए मनोज बाजपेयी, लेकिन ये माई बिल बुक किसका प्लेटफॉर्म है? फ्लो बिज का प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट आते हैं अगला क्वेश्चन, और यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये बिजनेस को लें सीरियसली, तो इस कैंपेन को प्रमोट करेंगे इस टैगलाइन के साथ। तो आ, मनोज वाजपेयी जी, और फ्लो बिज जो है वो रिलीज करेगा एडवर्टाइजमेंट फिल्म मनोज वाजपेयी जी, आपको दिख जाएगा दो तीन दिन के अंदर टीवी के अंदर ये ऐड दिख जाएगा, तो उससे आप समझ भी जाओगे। अब आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, Which state launched a scheme to provide electric two wheelers at subsidized rates to the workers? तो देखो यार, मतलब कार्बन या आप कह सकते हो सिंपल वर्ड्स में कि पोल्यूशन ज़्यादा ना हो, जिसके कारण जो है वो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के ऊपर जो है वो कुछ डिस्काउंट जो है वो सरकार की तरफ से दिया जा रहा है, मतलब वो पैसे जो है वो बेसिकली सरकार की तरफ से पे कर दिया जाएंगे वर्कर्स के लिए। और ये स्कीम कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है? ये स्टार्ट की है गुजरात की सरकार ने। तो आंसर क्या होगा इसका? बी होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गुजरात के नए चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल जी, उन्होंने इस स्कीम की शुरुआत की और इस स्कीम का नाम क्या है? गो ग्रीन स्कीम। याद रखोगे क्या नाम है? Go green scheme. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि गो ग्रीन स्कीम के तहत जो है ये क्या होगा कि जो बिल है वो मतलब उनका जो ईंधन होगा वो कम आ, मतलब यूज़ नहीं होगा, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो उसका बिल जो है वो कम हो जाएगा, और साथ ही साथ जो पोल्यूशन है वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मतलब दो बेनिफिट जो है वो इस स्कीम के हो जाएंगे। इसमें होगा क्या कि जो ऑर्गेनाइज सेक्टर वर्कर्स हैं, या जिसमें आप कह सकते हो कि इंडस्ट्रियल लेबरर्स हैं जो लेबर का काम करते हैं, किसी कारखाने में करते हैं, किसी फैक्ट्री में, उनको 30% की सब्सिडी दी जाएगी। मान लो अगर कोई एक लाख रुपए का व्हीकल है, मतलब अगर एक लाख रुपए का कोई व्हीकल है तो इसका मतलब उसमें से तीस हज़ार रुपये जो है वो सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। तीस परसेंट आप कह सकते हो, या फिर तीस हज़ार रुपये जो है वो दिए जाएंगे। जो भी दोनों में से अमाउंट क्या होगी, कम होगी, अगर आप कोई बैटरी ऑपरेटेड टू व्हीलर खरीदते हो। तो ये तो हो गया इंडस्ट्रियल लेबरर के लिए, लेकिन कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए भी है। लेकिन कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए 50% सब्सिडी जो है वो दी जाएगी, लेकिन उसमें भी जो है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम राशि तीस हज़ार रुपये ही दी जाएगी सब्सिडी के तौर पे, अगर कोई वो टू व्हीलर्स बैटरी ऑपरेटेड खरीदते हैं। तो ये वन टाइम सब्सिडी जो है वो दी जाएगी, जब वो आरटीओ में रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, रोड टैक्स पे करेंगे, तब जो है वो ये सब्सिडी उनको प्रोवाइड कर दी जाएगी। और इसको जो है वो स्टार्ट किया जा रहा है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, और इसमें हज़ार तो इंडस्ट्रियल वर्कर्स को पहले ये सब्सिडी दी जाएगी और कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जो हैं वो दो हज़ार इसमें चुने जाएंगे। आप कह सकते हो कि आ, इसमें दो हज़ार जो है वो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, हज़ार जो है वो कंस्ट्रक्शन वर्कर है, उल्टा लिख दिया पहले तो इंडस्ट्रियल वर्कर इसमें दो हज़ार हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर हज़ार हैं। लेकिन आपने ये याद रखना है अगर आप गुजरात के स्टूडेंट हैं, ये एग्जैक्ट डाटा आप तब याद रखोगे, अदरवाइज सिंपली स्कीम का नाम याद रखना है कि गो ग्रीन स्कीम जो है वो किसने स्टार्ट की है।
और ये आ, स्कीम जो है वो तभी एप्लीकेबल होगी अगर गवर्नमेंट अप्रूव्ड या लोकल प्रोड्यूस्ड व्हीकल्स को ही आप खरीदोगे, तभी जो है वो ये स्कीम जो है वो क्या करेगी, काम करेगी। तो याद रखना है, गुजरात की हम बात कर रहे हैं, भूपेंद्र पटेल जो हैं वो यहाँ के क्या हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क मिल जाता है जिसका नाम हमारे पास क्या है, गिर नेशनल पार्क। याद रखोगे, गिर नेशनल पार्क। यहीं पे आपको एक ब्लैक बक नेशनल पार्क भी मिलेगा, ब्लैक बक नेशनल पार्क। यहीं पे आपको वंसदा नेशनल पार्क भी मिलेगा, वंसदा नेशनल पार्क। और यहाँ पे एक आपको मिलेगा marine national park, marine national park. याद रखोगे, चारों के चारों बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं, यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने एक नॉलेज एप्लीकेशन या प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है जिसका नाम क्या है, consult, C U N S U L T. तो इसको याद रखना है, कंसल्ट नाम से एक नॉलेज या आप कह सकते हो एक नॉलेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म जो है वो उन्होंने लॉन्च किया है। बेसिकली आप ये नहीं कह सकते कि इसको नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया, बेसिकली इसको लॉन्च जो किया है वो राघव चंद्र ने किया है। राघव चंद्रा, राघव चंद्रा जो हैं वो रिटायर्ड सेक्रेटरी हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के और आजकल चेयरमैन भी हैं national highway authority of India के। तो उन्होंने इसको लॉन्च किया है in presence of Nitin Gadkari ji. और इसके अंदर होगा क्या, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ऐसी ग्लोबल फैसिलिटी है जिसमें लोग जो है वो जुड़ेंगे, क्योंकि नाम है कंसल्ट, मतलब आप क्या कर सकते हो, आप वहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन अगर जानना चाहते हो तो अलग अलग सेक्टर्स में, जिसमें पैंसठ सेक्टर जो है वो बताए हुए हैं उन्होंने, तो उसमें आप एडवाइस ले सकते हो, काउंसलिंग कर सकते हो, गाइडेंस दे सकते हो और इवन कॉन्टैक्ट या कॉल भी कर सकते हो एक्सपर्ट्स के साथ अलग अलग सेक्टर्स के अंदर। तो बहुत ही एक अच्छा प्लेटफॉर्म है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप कंसल्ट प्लेटफॉर्म पे चले जाएँ, वहाँ पे आपको किसी भी तरह की काउंसलिंग चाहिए, गाइडेंस चाहिए, तो सारी जो है वो प्रॉब्लम वहाँ पे हो जाएगी। मतलब कह सकते हो जिनको नॉलेज चाहिए, जिनको कोई चीज़ चाहिए और जो नॉलेज जिनके पास है वो आपस में यहाँ पे कनेक्ट हो जाएंगे। तो सिंपली नाम याद रखना है प्लेटफॉर्म का क्या है, कंसल्ट। और इसमें आप कह सकते हो यूनिक जो एक्सपर्ट्स होंगे वो अपनी लाइक जो माहिर होंगे अपने अपने फील्ड में, वो अपनी अपनी राय यहाँ पे दे सकते हैं। और इसमें आर्टिकल्स, वीडियो ब्लॉग्स, अलग अलग तरह की जानकारी मिलेगी। और नितिन गडकरी आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्ट इनके अंडर आती है और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, नागपुर, महाराष्ट्र। नेक्स्ट आते हैं, phase two of Mahatma Gandhi national fellowship launched for how much time. तो महात्मा गांधी नेशनल फेलोशिप जो है वो आ, उसका फेज टू जो है वो स्टार्ट कर दिया है। कितने साल के लिए स्टार्ट किया गया है? दो साल के लिए दोस्तों स्टार्ट किया गया है। 2021 से लेके 23 तक जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। तो ये दो साल की जो फेलोशिप मतलब ये अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करेगी ताकि जो यूथ है उसमें स्किल डेवलपमेंट जो है वो हो सके, हम निचले लेवल से जो है वो उनको स्किल दे सकें। खास करके इसका जो अकेडमिक पार्टनर है वो आईआईएम रहता है, मतलब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, जो आप कह सकते हो पोस्ट ग्रेजुएट में सबसे बड़ा जो है वो इंस्टीट्यूट है पूरे वर्ल्ड लेवल पे, आप कह सकते हो इंडिया में तो है ही है। तो ये क्लासेस को या आप कह सकते हो जो सेशन होंगे उनको कंडक्ट करेगा और जिनको फेलोशिप मिली है उनको ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड करेगा और साथ ही साथ उनको कुछ ना कुछ स्टाइपन भी जो है वो दिया जाएगा, मतलब उनको कुछ ना कुछ पैसे भी साथ में दिए जाएंगे। और फेलोशिप का मेन मकसद ही ये है कि जो लाइक आप कह सकते हो जो अच्छे स्टूडेंट हैं उनमें जो है वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ पैदा की जा सके, उनमें कुछ स्किल डेवलपमेंट करके, और वो स्किल डेवलपमेंट का जो मेन पार्टनर है जो कोर्सेज करवाएंगे वो आईआईएम्स होंगे। और महात्मा गांधी नेशनल फेलोशिप के बारे में याद रखना है, ये जो यंग वुमेन और मेन हैं 21 से लेकर 30 के बीच में, आयु जो है वो इसमें कितने के कितने बीच होती है, 21 से 30 के बीच में, जो कि एक एकेडमिक या प्रोफेशनल एक्सपर्टीज रखते हैं, उनको और बेहतर बनाने के लिए जो है तो उनको जो है वो अलग अलग तरह के कोर्सेज जो है वो सिखाए जाते हैं। और इसमें इनको स्टाइपेंड मिलता है, आ, पहले साल जो है वो पचास हज़ार रुपये मिलते हैं, और क्योंकि ये दो साल का होता है, दो साल की फेलोशिप है, और दूसरे साल जो है वो इनको साठ हज़ार रुपये जो है वो मिलते हैं। तो ये आपने याद रखना है कि फेलोशिप भी इनको साथ में मिलती है, ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की जाती है, स्किल्स भी सिखाई जाती हैं, और इसका अकेडमिक पार्टनर कौन रहता है, I am रहता है। ये है हमारे पास Mahatma Gandhi national fellowship programme. तो आप यहाँ पे देख सकते हो धर्मेंद्र प्रधान जी ने इसको लॉन्च किया, इसका दूसरा फेज जो है वो लॉन्च किया है। और धर्मेंद्र प्रधान आपको पता है कि हमारे शिक्षा मंत्री भी हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों HDFC limited और कौन से पेमेंट बैंक की तरफ से जो एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हुई है ताकि होम लोन्स जो है वो दिए जा सकें। मतलब आप कह सकते हो कि जो HDFC limited है वो होम लोन्स जो है वो प्रोवाइड करेगा कौन से पेमेंट बैंक के ग्राहकों को ये होम लोन प्रोवाइड करेंगे, और ये करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के ग्राहकों को। तो आंसर क्या होगा इसका, डी होगा। तो टारगेट क्या है HDFC limited का कि वो होम लोन जो है वो प्रोवाइड कर सके जो कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के 4.7 करोड़ कस्टमर्स हैं उनको ये लोन जो है वो दे सके, और अपनी जो आप कह सकते हो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की साढ़े चार सौ फोर फिफ्टी ब्रांचेज हैं पूरे इंडिया के अंदर, उनको जो है वो ये लोन प्रोवाइड कर सके ताकि उनको आसान किश्तों में या आसान पैसों में जो है वो उनको घर मिलना जो है वो आसान हो जाए। तो इसलिए ये लोन जो है वो दिया जाएगा। और होम लोन्स आप कह सकते हो कि उन लोगों को ज़्यादा फ़ायदा करेगा जो अभी तक बैंकिंग सेक्टर के साथ जुड़े नहीं है या जिनके पास पैसे नहीं है, तो उनको अगर ये मिल जाता है तो और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और ख़ास करके इंडिया पोस्ट पेमेंट के साथ जो डाक सेवक जुड़े हुए हैं, ग्रामीण डाक सेवक जो पोस्टमैन है, उनको भी ये सुविधा मिल जाएगी कि वो भी जो है वो यहाँ से लोन जो है वो ले सकते हैं। तो होम लोन लेने के लिए ये फ़ायदा जो है वो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के ग्राहकों और इवन उनके खुद के डाक सेवक या पोस्टमैन उनको भी ये फैसिलिटी मिल जाएगी। और इंडिया पोस्ट पेमेंट के बैंक के बारे में याद रखो, 2018 में इसको डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की तरफ से स्टार्ट किया गया था। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली ही है। एमडी और सीईओ जे वेंकटा रामू है, जे वेंकटा रामू। और इसकी टैगलाइन है आपका बैंक आपके द्वार, आपका बैंक आपके द्वार। याद रखोगे, India post payment bank important है। नेक्स्ट आते हैं controller and auditor general of India और कौन सी कंट्री के ऑडिटर जनरल के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है ताकि हम ऑडिट प्रोसेस दोनों कंट्रीज आपस में मिलके जो है वो मजबूत करेंगे, खास करके फाइनेंस सेक्टर के अंदर, मतलब फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ के अंदर।
तो अब बताएंगे कि ये कौन सी कंट्री के ऑडिटर जनरल की बात कर रहे हैं। हमारे कंट्रोलर ऑडिटर जनरल तो आपको पता है कौन है, जीसी मुर्मू जी हैं। जीसी मुर्मू जी मतलब उन्होंने साइन किया है। और जो उनके ऑडिटर जनरल हैं दोस्तों, उनका नाम है हुसैन नियाजी, हुसैन नियाजी। लेकिन हमें तो याद नहीं रखना नाम, लेकिन हमने कंट्री याद रखनी है, मालदीव्स के साथ ये टाई अप हुआ है, ताकि हम अपने मेथड्स, वो अपने मेथड्स जो हैं हमें बताएं, हम उनको बताएंगे, जिससे क्या होगा, एक नई टेक्नोलॉजी की शुरुआत होगी, नए मेथड्स के बारे में पता लगेगा और हम ऑडिट सिस्टम को, मतलब जांचने के सिस्टम को जो है वो हम, हम और भी अच्छा कर सकते हैं। तो दोनों कंट्रीज़ ने टाई अप किया है। इवन दोनों के कंट्रीज़ के जो स्टाफ होंगे ऑडिटर्स के, उनको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की जाएगी ताकि दोनों को एक दूसरे के सिस्टम के बारे में जानकारी मिल सके। तो ये आपने याद रखना है, मालदीव्स के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप गिरीश मुर्मू जी, जो कि पहले जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट जनरल रह चुके हैं, मतलब लेफ्टिनेंट जनरल रह चुके हैं, और साथ ही साथ जो है अब जो है वो कंट्रोलर ऑडिटर जनरल बन चुके हैं। नेक्स्ट, कौन सी इंश्योरेंस कंपनी ने एक आप कह सकते हो कि प्रोग्राम लॉन्च किया या एक एप्लीकेशन बेस्ड सोल्यूशन लॉन्च किया जिसका नाम है be fit to provide benefits of OPD services in a cashless manner. मतलब आप इंश्योरेंस करवाओगे, इंश्योरेंस करवाओगे तो आपको कैशलेस मैनर में जो है वो ओपीडी सर्विसेज मिल जाएंगी। मतलब आप डॉक्टर को दिखाना चाहते हो, कोई भी जानकारी लेना चाहते हो, या आप कोई लाइक टेस्ट करवाना चाहते हो, फिजियोथेरेपी सेशन लेना चाहते हो, ओपीडी सर्विसेज में सारी चीज़ें इंक्लूडेड है और वो कैशलेस होंगी क्योंकि आपने ये इंश्योरेंस करवाया होगा। और ये इंश्योरेंस जो प्रोवाइड कर रहा है वो ICICI Lombard general insurance provide कर रहा है। तो आंसर क्या होगा इसका, डी होगा। तो ये ओपीडी मतलब आउट पेशेंट डिपार्टमेंट जो है, ये सारी सर्विसेज जो है वो कस्टमर को मिलेंगी कैशलेस सर्विस के थ्रू। और ये कौन प्रोवाइड कर रहा है, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस कर रहा है। इनकी एप्लीकेशन है I L I will basically take care application, I will take care. तो इस एप्लीकेशन के थ्रू आप इस बी फिट को जो है वो असेस कर सकते हो और इसको असेस करने के बाद जो है वो आपको लाइक कोई मेडिसिन चाहिए वो आपको एक घंटे के अंदर अंदर डिलीवर कर दी जाएगी, ठीक है। अगर आप कहोगे कि आपको टेस्ट करवाना है कोई, तो आपके घर में आके वो सैंपल ले जाएगा ना। आपको twenty four into seven consultation मिलेगी, चाहे रात को तीन बजे कर लो आप, ठीक है। टेली और वर्चुअल आपको मिल जाएगी। तो ये सारी फैसिलिटीज़ जो है वो आपको यहाँ पे मिल रही हैं। तो इसका मतलब फिट रह सकते हो इस एप्लीकेशन से, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया, बी फिट। और ये कौन सी एप्लीकेशन के थ्रू मिलेगा, I will take care, जो कि आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस की एप्लीकेशन है। और याद रखोगे इसके सीईओ कौन है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के, ये हैं भार्गव दास गुप्ता, भार्गव दास गुप्ता। और इसका हेडक्वार्टर मुंबई है, इसको बनाया गया 2001 में। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो ICICI Lombard general insurance be fit cashless OPD है, तो आपको पैसे देने की जरूरत नहीं है, आपका इंश्योरेंस के अंदर ही कवर कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं union minister of power and new and renewable energy R K Singh ji जो हैं, तो उन्होंने ग्रीन डे अहेड मार्केट जो है वो उसको लॉन्च किया है। ग्रीन डे अहेड मार्केट का मतलब है रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर कि हम जो हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर ट्रेड कर सकें, रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर हम पैसा इन्वेस्ट कर सकें और पावर ट्रेडिंग मार्केट बन सकें। अब इंडिया के पास दो पावर ट्रेडिंग मार्केट हैं, एक तो कौन कौन सी है, एक तो है P X I L, P X I L का मतलब है पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड, एक है हमारे पास इंडिया एनर्जी एक्सचेंज IEX। और इन दोनों एक्सचेंज के थ्रू हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो है वो कर सकते हैं और हम पावर के मतलब रिन्यूएबल एनर्जी को और भी ज़्यादा जो है वो इंडिया के अंदर लेके आ सकते हैं। इसलिए इसको लॉन्च किया गया है ग्रीन डे अहेड मार्केट। तो मतलब एक अच्छा इनिशिएटिव है ताकि ट्रेडिंग हो सके एनर्जी के अंदर। आ, इंडिया का जो टारगेट है 450 गीगावाट का, हम उसको भी पूरा कर सकें 2030 तक। वो तभी पूरा होगा जब दो कंट्रीज़ के बीच में एग्रीमेंट होगा, दो कंपनीज के बीच में एग्रीमेंट होगा, तो वो इसी मार्केट के थ्रू जो है वो हो सकता है। और ministry of new and renewable energy के जो यूनियन मिनिस्टर हैं वो आर के सिंह है, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है? आरा। आरा कहाँ पे है दोस्तों? बिहार। एक नाइन सॉरी एटीन फिफ्टी सेवन, अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट की एक बहुत ही फेमस साइट भी आरा। तो आप देख सकते हो ये रिन्यूएबल एनर्जी को ट्रेडिंग के लिए है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो है वो ट्रेड कर सकती हैं, बाय और सेल कर सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी को। इसका मतलब है जो सेलर्स हैं बेसिकली वो कौन होगा, वो पावर जनरेटिंग स्टेशंस होंगे जहाँ पे पावर जनरेट हो रही है। जो बायर्स होंगे वो कौन होंगी, वो कंपनीज होंगी, लाइक इंडस्ट्रियल यूनिट्स होंगे, कमर्शियल कंज्यूमर्स होंगे, वो क्या होंगे, बायर्स होंगे। और जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज होगा वो कौन सा होगा, वो मैं बता चुका हूँ, दो हैं हमारे पास, एक तो पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड है, एक हमारे पास इंडियन एक्सचेंज है, मतलब इंडिया एनर्जी एक्सचेंज है। तो इन दोनों के थ्रू जो है वो ये एग्रीमेंट किए जा सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अब आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लेकिन टेलीग्राम ग्रुप को भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें। क्वेश्चन क्या है, कौन सी कंट्री ने प्लान किया है कि वो कुछ स्टैंडर्डाइज गाइडलाइंस जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट्स के लिए इशू करेंगे। और ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है, फिर से रिन्यूएबल एनर्जी की बात हो रही है और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कौन सी कंट्री की, सिंगापुर की। सी आंसर होगा। तो सिंगापुर ने रिन्यूएबल एनर्जी के सर्टिफिकेट्स इशू करने के बारे में कुछ गाइडलाइंस इशू की हैं ताकि हम अपने पावर सेक्टर को डीकार्बनाइज कर सकें, जो कार्बन एमिशन बहुत ज़्यादा हो रहा है उसको कम कर सकें। और इसके लिए उन्होंने कुछ गाइडलाइंस तो जारी की हैं, लेकिन इस तरह का गाइडलाइंस जारी करने वाला साउथ ईस्ट एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में ये पहली कंट्री बन गई है सिंगापुर जिसने इस तरह की गाइडलाइंस इशू की हैं। और इसमें रिन्यूएबल एनर्जी की जब हम बात करते हैं तो इसमें सोलर, विंड, बायोमास सब तरह की एनर्जी के लिए ये जारी किया गया है। और ये सर्टिफिकेट्स जो हैं वो मार्केट बेस्ड एक तरह के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, लाइक रिन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट एक तरह के मार्केट बेस्ड इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहाँ पे जो प्राइजेस हैं एनर्जी के वो मार्केट डिमांड के अकॉर्डिंग जो है वो क्या होंगे, सेटल होंगे।
मतलब जो सर्टिफिकेट होगा वो ट्रेडेबल होगा और उसके प्राइसेस बढ़ सकते हैं, कम हो सकते हैं, लेकिन ये अकॉर्डिंग टू डिमांड होगा। लेकिन एक मिनिमम प्राइस, एक मैक्सिमम प्राइस जो है वो डिसाइड कर लिया जाएगा कि इससे नीचे नहीं जा सकता, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। और एक सर्टिफिकेट जो है वो एक मेगावाट पर आवर को जो है वो क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। एक मेगावाट आवर की इलेक्ट्रिसिटी जो होगी उसको रिप्रेजेंट कर रहा है एक सर्टिफिकेट। ये भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हो। तो सिंपल है, याद रखना है रिन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट्स कौन सी कंट्री इशू करेगी, सिंगापुर करेगा, और उसको खरीदा या बेचा जा सकता है आगे, लेकिन उसमें मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू जो है वो उसके नीचे या उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। और एक सर्टिफिकेट का मतलब आपने एक मेगावाट आवर जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का सर्टिफिकेट जो है वो खरीद लिया है। तो इसको भी आप याद रख सकते हो। रिन्यूएबल एनर्जी की हम बात कर रहे हैं। तो सिंगापुर है जिसने इसके लिए कुछ गाइडलाइंस जो है वो इशू की है। Next, who publish state of climate in Asia 2020 report जो है वो पेश की है, और ये रिपोर्ट पेश की है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने। आंसर क्या होगा, बी होगा। याद रखना है state of climate in Asia. तो इसमें बताया गया कि नेचुरल डिजास्टर लाइक साइक्लोन्स आए बहुत ज़्यादा, आपको पता है 2020 में, आ, आप कह सकते हो फ्लड्स हैं, कहीं पे अकाल पड़ गया, ड्रॉट्स हैं, आ, कहीं पे आप कह सकते हो कि अलग अलग तरह की चीज़ें हुई हैं इन्वायरमेंट से रिलेटेड। तो जो नेचुरल डिजास्टर हुआ है उसके कारण किसी कंट्री को कितना लॉस हुआ है, तो सबसे ज़्यादा लॉस हुआ दोस्तों चाइना को। चाइना को अगर ओवरऑल देखें तो 338 बिलियन यूएसडी का, 338 बिलियन यूएसडी का नुकसान हुआ है इन डिजास्टर्स के कारण। और इंडिया जो है वो दूसरे नंबर पे है। इंडिया को ऑलमोस्ट 87, 87 बिलियन यूएसडी का नुकसान हुआ है। और तीसरे नंबर पे है जापान, 83 बिलियन यूएसडी का नुकसान हुआ है। तो इसमें चाहे ग्लेशियर मेल्टिंग है, चाहे सी लेवल जो है वो राइज होना है, चाहे कहीं पे बारिश कम होना ज़्यादा होना है, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर ली गई हैं। जो भी वेदर के कारण जो है वो दिक्कत आ रही है, जो भी नेचुरल डिजास्टर्स हैं। तो आप देख सकते हो इंडिया को 87 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है नेचुरल डिजास्टर के कारण लास्ट ईयर, और ये वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की हम बात कर रहे हैं। और याद रखना है डब्ल्यू एम ओ जो है वो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और 193 कंट्रीज जो है वो इसकी मेंबर्स हैं, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे मिलेगा, जिनेवा के अंदर। नेक्स्ट आता है global media and information literacy week जो है वो 24 से लेकर 31 अक्टूबर तक मनाया गया 2021 में। और इसका मतलब मेन जो मकसद है वो यही है, media and information literacy for all. और ये 24 से लेकर 31 अक्टूबर के बीच में मनाया गया। और इस बार जो है वो टेंथ नंबर का हमने ये सेलिब्रेट किया, मतलब टेंथ टाइम हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। और कौन सी कंट्री ने इसको होस्ट किया है, साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका जो है वो इसको होस्ट कर रहा है। और को ऑर्गेनाइज जो है वो किसने किया है इसको, यूनेस्को ने इसको को ऑर्गेनाइज किया है। तो याद रखना है यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है, साउथ अफ्रीका ने इसको होस्ट किया है। 24 से 31 अक्टूबर के बीच में मनाया गया। थीम क्या है, media and information literacy for public good. तो लोगों को अवेयर करना मीडिया और उसकी इंफॉर्मेशन के बारे में, फेक न्यूज़ बहुत ज़्यादा चल रही है तो उससे अवेयर करने के लिए इसको मनाया जा रहा है 24 से लेकर 31 अक्टूबर तक।
नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट में, जिसमें पहला पॉइंट है कि साउथ कोरिया के फॉर्मर प्रेसिडेंट रोह ताए वू, उनका देहांत हो गया है। तो सिर्फ आपको क्वेश्चन एग्जामिनर क्या पूछ सकता है कि रोह ताए वू जो है वो कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट थे, तो आपने याद रखना है वो कौन सी कंट्री के थे, साउथ कोरिया के। उनका मतलब साउथ कोरिया को डेमोक्रेटिक इलेक्शंस में लेके आने में बहुत बड़ा रोल है और साउथ कोरिया का वो प्रेसिडेंट रह चुके हैं 1988 से लेकर 1993 तक। नेक्स्ट, विजिलेंस अवेयरनेस वीक बनाया गया 24 अक्टूबर से लेकर फर्स्ट ऑफ नवंबर तक इसको मनाया जाएगा। तो ये स्टार्ट तो हो चुका है और आप कह सकते हो कि इसको जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं उनकी बर्थ एनिवर्सरी मतलब इकतीस अक्टूबर, तो मतलब उसके लिए जो है वो मनाया जा रहा है, तो बीच में आ रहा है वो तो मनाया जा रहा है। और इसमें सबसे बड़ा रोल रहेगा सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का जो लोगों को अवेयर करेगा कि ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इंटीग्रिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खास करके जो आ, आ, सरकारी नौकरी पे लगे हुए हैं, जो लोग काम कर रहे हैं, और लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करेगा कि किस तरह से हम करप्शन को कम कर सकते हैं। और इसका थीम क्या रखा हुआ है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, थीम है independent India at the rate seventy five, self reliance with integrity. तो हमने आत्मनिर्भर तो बनना है, लेकिन यार इंटीग्रिटी होनी चाहिए, हमारा अपना जो है वो क्या होना चाहिए, लाइक आप कह सकते हो अंदर से जो है वो आत्मा जो है वो क्या होनी चाहिए हमारी, परफेक्ट होनी चाहिए, प्योर होनी चाहिए, ताकि हम किसी के साथ धोखा ना कर सकें। तो रियल मीनिंग इंटीग्रिटी का यही है। और आपने एक बात और याद रखनी है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन कौन, कमिश्नर कौन है हमारे? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर है सुरेश एन पटेल, सुरेश एन पटेल। नेक्स्ट है Shavkat Mirziyoyev won second term as the president of Uzbekistan. बहुत बारी मतों से जीत चुके हैं, दूसरी बार जीते हैं ये, और पाँच साल का टर्म अब जो है वो इनका दोबारा से स्टार्ट होगा। टोटल वोट्स आप देख सकते हो 80.8% पड़ी हैं, और आप शायद जान के हैरान हो जाओगे कि इनको 80.1% वोट्स पड़ी हैं। तो इतनी भारी मात्रा में जो है जीत चुके जीत चुके हैं। कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं? उज्बेकिस्तान लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी। और उज्बेकिस्तान जो कैपिटल है वो ताशकंद है और करेंसी जो उज्बेकिस्तानी सोम है। आईसीआईसीआई बैंक ने आप कह सकते हो हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को जो है वो ओवरटेक कर लिया, और ओवरटेक करने के बाद इनके शेयर जो है वो काफ़ी राइज कर गए और फिफ्थ मोस्ट वैल्यूड कंपनी बन गई है ये मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग। और आईसीआईसीआई बैंक अगर बैंकिंग टर्म में देखेंगे तो टॉप पाँच कंपनी में दूसरा है, क्योंकि पहला तो एचडीएफसी आपको पता है और दूसरा जो है वो आईसीआईसीआई हो जाएगा। नेक्स्ट, टाटा सन्स ने साइन कर लिया अठारह हज़ार करोड़ का share purchase agreement Air India का, हम काफ़ी बार कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट है हमारे पास ट्रिग्नो ट्रिग्नो पटेरस कोरोना, एक न्यू बेटल स्पीशीज जो है वो मिली है जो कोरोना वायरस के नाम से रखी गई है। तो आप कह सकते हो ये कहाँ पे मिली है? ये जो स्पीशीज़ है हमारे पास ट्रिग्नोपटेरस, ये हमें मिली है इंडोनेशिया के एक आइलैंड पे। इंडोनेशिया का आइलैंड का नाम क्या है? सुलावेसी, सुलावेसी, वहाँ पे हमें ये मिली है। और ये इंडोनेशिया और जर्मनी के साइंटिस्ट ने जो इसको डिस्कवर किया, 28 तरह की ऐसी प्रजातियां जो है वहाँ पे मिली। और इसका नाम जो है वो किसके नाम पे रखा गया है? नाम रखा गया कोविड नाइन्टीन के इफेक्ट के ऊपर। याद रखोगे, सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ इस लाइन को पढ़ लेना आपने। 26 अक्टूबर 2021 का क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन अगेन बहुत सिंपल था कि अफ्रीका और यूरोप को सेपरेट करने वाला इसमें से कौन सा क्या है, कौन सा सी है, कौन सी कैनाल है, तो आप बता सकते थे। यहाँ पे आप मैप देख सकते हो, ये है दोस्तों अफ्रीका, आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देख सकते हो आप ऊपर है यूरोप, ये इधर आप देख सकते हो रेड में क्या है, एशिया है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे तो आपको पता लगेगा कि ये बीच में जो आप ये देख रहे हो ये है मेडिटेरेनियन सी। क्या है? मेडिटेरेनियन सी। और ये वाला जो है वो आपके पास क्या है? रेड सी। तो इसका मतलब जो अफ्रीका और एशिया को अलग कर रहा है वो तो रेड सी है, और जो अफ्रीका और यूरोप को अलग कर रहा है वो कौन सा सी है? मेडिटेरेनियन सी है। तो यहाँ से पता लग रहा है कि आंसर हमारे पास क्या होगा, थर्ड होगा मेडिटेरेनियन सी। अगर वो पूछ लेता एशिया के साथ तो आंसर क्या लगा देते? रेड सी। और फिर आप देख रहे हो यहाँ पे स्यूज कैनाल, तो इसको अगर हम हटा दें यहाँ पे तो आप देख सकते हो कि ये मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ने वाला या अलग करने वाला जो है बेसिकली क्या है? स्यूज कैनाल है, स्यूज कैनाल। नेक्स्ट आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है? कौन सी कंट्री अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में स्मॉलेस्ट कंट्री है? तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को खत्म करेंगे बहुत ही जल्दी, बहुत ही अच्छे अच्छे से क्वेश्चन करके अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से फिर किसी एक और कॉन्टिनेंट को उठाएंगे ताकि आपके सारे कॉन्टिनेंट वाइज क्वेश्चन भी धीरे धीरे करके कवर हो जाए। तो स्मॉलेस्ट कंट्री बतानी है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में कौन सी है, और ये एरिया वाइज बतानी है अपने, पॉपुलेशन वाइज नहीं। मैं आपके आंसर का वेट करूंगा, आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दे दें, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, कम से कम एक दोस्त को तो यार शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अभी के अभी, और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, इस बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल सके। ये AffairsCloud का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। इसी तरह से सपोर्ट करते रहें। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस ना लें। Thank you guys, take care and bye bye.